नमस्कार, the daily show में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका मित्र साथी हमदर्द मुकेश कुमार। दोस्तों, satya hindi लगातार कोशिश कर रहा है अच्छी और निष्पक्ष पत्रकारिता को आगे बढ़ाने की, और हम चाहते हैं कि इस कोशिश में आप भी शामिल हो जाएं। इसके लिए आपसे गुजारिश करते हैं कि कृपया इस वीडियो के साथ दिए गए डिस्क्रिप्शन में जाएं, उसमें एक लिंक है, उसको क्लिक करें और अपनी इच्छा के अनुसार भुगतान करें। हमें उम्मीद है कि स्वतंत्र पत्रकारिता को आगे बढ़ाने के लिए आप ऐसा ज़रूर करेंगे। तो आइए अब शुरू करते हैं आज का the daily show. दोस्तों, पिछले 6 साल में भारतीय मीडिया के पतन का जो सिलसिला शुरू हुआ है, अब वो अपने एक नए मुकाम तक पहुंच गया है। शायद ही किसी को इस बात की कल्पना रही होगी कि पब्लिक फंडिंग से चलने वाला, सार्वजनिक पैसे से चलने वाला एक संस्थान prasar bharti देश की नंबर 1 न्यूज़ एजेंसी पीटीआई को सरेआम राष्ट्र विरोधी करार देगा और धमकाएगा। लेकिन ये हुआ है और इसका होना ये बताता है कि भारत में प्रेस की स्वतंत्रता कितनी नीचे आ गई है, कितनी गिर गई है। हालांकि तमाम अंतर्राष्ट्रीय रेटिंग एजेंसियां हमें पिछले 2-3 साल से लगातार बताती रही हैं कि भारत में जो फ्रीडम ऑफ प्रेस है, प्रेस की स्वतंत्रता है, वो लगातार फिसलती जा रही है और कमज़ोर होती जा रही है। पत्रकारों पर हमले हो रहे हैं, मीडिया संस्थानों पर के काम में हस्तक्षेप हो रहे हैं। लेकिन ये मामला केवल मीडिया को दबाने का, नियंत्रित करने भर का नहीं रह गया है, बल्कि फांसीवादी विचारों को आगे बढ़ाने का है। मोदी सरकार की ओर से prasar bharti को ये काम दिया गया है कि वो मीडिया को सरकार की विचारधारा के अनुकूल ढालने के लिए अपनी ताकत का इस्तेमाल करे। चूँकि prasar bharti ऊपर से नीचे तक फांसीवादी सोच वाले लोगों से भर दिया गया है, इसलिए अंदर से कोई प्रतिरोध, कोई विरोध, प्रतिवाद नहीं हो रहा है, कोई रुकावट भी खड़ी नहीं हो रही है, कोई वहाँ से निकलकर बाहर शोर नहीं मचा रहा है कि देखिए ये जो संस्थान है उसका किस तरह से दुरुपयोग ये सरकार कर रही है। prasar bharti के सीईओ कहने को तो पत्रकार रह चुके हैं, मगर सबको पता है कि वो संघीय एजेंडे वाले पत्रकार थे और इसीलिए उन्हें prasar bharti का सीईओ भी बनाया गया था। दरअसल prasar bharti ने पब्लिक ब्रॉडकास्टर का एक मुखौटा पहन रखा है, मतलब सार्वजनिक जो प्रसार करता है, प्रसारण करता है, उसका एक मुखौटा पहन रखा है, लेकिन काम कर रहा है वो संघीय ब्रॉडकास्टर का। पीटीआई को धमकाने की जो हरकत उसने की है वो इससे और भी साफ हो जाती है।
मीडिया के हाल को देखते हुए बहुतों को सरकार की इस हरकत पर कोई हैरत नहीं होगी। पिछले कुछ सालों में मीडिया की स्वतंत्रता को बिल्कुल ख़त्म कर दिया गया है। उसे इसीलिए हम सब गोदी मीडिया कहते हैं, भक्त मीडिया कहते हैं, पेड मीडिया कहते हैं, लैब डॉग कहते हैं, तरह तरह के नामों से उसे पुकारा जाने लगा है। उसकी विश्वसनीयता, उसकी साख एक तरह से दफना दी गई है और उसमें सबसे बड़ा योगदान रहा है इस सरकार का। इस सरकार ने अपनी सत्ता, अपने जो तमाम संगठन है उससे जुड़े हुए उनका और धन शक्ति का इस्तेमाल करके मीडिया को लगभग ख़त्म कर दिया है। ये हाल तो प्राइवेट मीडिया का किया गया है, लेकिन prasar bharti का हम सब जानते हैं कि उसकी विश्वसनीयता, उसकी स्वतंत्रता कभी थी ही नहीं। वो पूरी तरह से सरकार और सत्ताधारियों के साथ रहा है। उन्हीं की राजनीति को आगे बढ़ाने का एक टूल की तरह उसको इस्तेमाल किया जाता रहा है। लेकिन यहाँ भी मोदी सरकार ने इस मोर्चे पर एक नई इबारत लिख डाली है। prasar bharti के मैनेजमेंट ने, बल्कि सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय कहना उचित होगा, क्योंकि कंट्रोल prasar bharti को, दूरदर्शन और आकाशवाणी दोनों को पूरी तरह से करता है सूचना प्रसारण मंत्रालय। तो इसने इस पूरे संस्थान को, prasar bharti को एक फांसीवादी प्रोपेगेंडा का औजार बना दिया है। अब वो सरकार की तारीफ़ें करने और विपक्ष को कोसने के अलावा कुछ भी नहीं करता है। संघ परिवार के एजेंडे को आगे बढ़ाना ही अब उसका एकमात्र मकसद रह गया है। वास्तव में ये घटना बताती है कि जिन लोगों के हाथों में सरकार और prasar bharti की बागडोर है, उनका सोच और एजेंडा क्या है। prasar bharti का घोषणा पत्र कहता है कि वो देश में एक स्वतंत्र एवं निष्पक्ष प्रसारक का मॉडल, मीडिया का मॉडल खड़ा करेगी, मगर वो खुद एक गुलाम मीडिया में तब्दील हो गया है। पहले से तब्दील हो रहा था, अब वो अपने चरम पर पहुंच गया है। यही नहीं, जिन मीडिया संस्थानों में ज़रा भी स्वतंत्रता बची है, अब prasar bharti का इस्तेमाल उनको ख़त्म करने के लिए भी किया जा रहा है, एक हथियार के तौर पर, एक औजार के तौर पर। पीटीआई के साथ वो यही कर रहा है। देश के इतिहास में ये पहली मर्तबा है कि सरकार के मातहत चलने वाली prasar bharti ने देश की सबसे बड़ी न्यूज़ एजेंसी को इस तरह से धमकाया है, ब्लैकमेल करने की कोशिश की है। समूचे मीडिया जगत में इसका ज़बरदस्त विरोध हो रहा है। तमाम पत्रकार संगठनों ने prasar bharti की निंदा भत्सना करते हुए इसे लोकतंत्र विरोधी और प्रेस की स्वतंत्रता को कुचलने वाली कार्रवाई बताया है। इंडियन जर्नलिस्ट यूनियन ने कहा है कि ये प्रेस की स्वतंत्रता पर खुल्लम खुल्ला हमला है और न्यूज़ एजेंसी को ब्लैकमेल करने की कोशिश भी।
ब्लैकमेल करने की कोशिश भी, आप इस वर्ड को ध्यान रखिए, ये IJU ने इस्तेमाल किया है बाकायदा। IJU का कहना है कि पीटीआई द्वारा लिया गया भारत में चीनी राजदूत सुन वीडोंग का इंटरव्यू विश्वसनीय है, संतुलित है और ये पत्रकारिता की श्रेष्ठ परंपराओं से जुड़ता है। जो भी मतलब विश्वसनीय और संतुलित पत्रकारिता की जो श्रेष्ठ परंपराएं हैं उससे मेल खाता है। इसमें कोई बायस नहीं है, कोई पक्षपात नहीं है, कोई एजेंडा नहीं है इसके पीछे, इंटरव्यू है और ये ऐसा होना चाहिए। सवाल उठता है कि सरकार ऐसा क्यों कर रही है? क्या वो पीटीआई को ख़त्म कर देना चाहती है? पीटीआई के पीछे आखिरकार क्यों पड़ी है केवल एक इंटरव्यू की वजह से? अगर ऐसा है तो क्यों है? prasar bharti ने पीटीआई को धमकी दी है कि वो उसकी सेवा बंद कर देगी, मतलब उसकी सर्विसेज नहीं लेगी और जो इसके बदले में करोड़ों रुपए पीटीआई को मिलते हैं, press trust of india को मिलते हैं, वो मिलने बंद हो जाएंगे। ये जो सब्सक्रिप्शन फ़ी होती है उसी से ये पीटीआई और दूसरी जो न्यूज़ एजेंसी है वो चलती हैं। अगर जो बड़े सब्सक्राइबर हैं अगर वही फ़ी देना बंद कर देंगे तो इस एजेंसी का माली हालत ख़राब हो जाएगी। तो ये एक तरह की धमकी है prasar bharti की पीटीआई को कि हम आपकी सब्सक्रिप्शन फ़ी ख़त्म कर देंगे। तो पहला तो ये है कि इसके दो मतलब, पहला तो ये है कि पूरी तरह से पीटीआई सरकारी और संघीय एजेंडे में आ जाओ, विरोध मत करो, वरना वित्तीय संकट में फंस जाओगे और ख़त्म हो जाओगे। तो साफ तौर पर अपने फांसीवादी एजेंडे की तरफ खींचने की कोशिश है पीटीआई को। prasar bharti को लगा होगा कि ऊपर ऊपर बात करने से शायद मैसेज ना जाए ठीक, या कोशिश की गई होगी पीटीआई को अपने पक्ष में लाने की ज़रूर कोशिश की गई होगी, लेकिन जब ये इसमें कामयाब नहीं हुई होगी सरकार तो उसने ये डंडा दिखाने की कोशिश की होगी। तो एक तो जो पीटीआई को धमकी दी गई उसका एक मतलब ये है। दूसरा संदेश ये है कि सरकार ने तय कर लिया है कि अब वो उन्हीं संस्थाओं को पालेगी पोसेगी जो पूरी तरह से उसकी विचारधारा और एजेंडे के हिसाब से चलेंगी या चल रही हैं। इस मामले में ANI का नाम लिया जा रहा है, जिसे सरकार की ओर से तमाम तरह की सुविधाएं और महत्व दिया जाता है। ANI के मामले में माना जाता है कि वो प्रो मोदी है, प्रो बीजेपी है, प्रो संघ है। आपने देखा होगा कि किसी भी एजेंसी को प्रधानमंत्री इंटरव्यू नहीं देते हैं, लेकिन ANI को बुलाकर इंटरव्यू दिया जाता है। तो ANI विश्वास पात्र एजेंसी है सरकार की, संघ परिवार की, इसलिए उसे ख़ास तवज्जो दी जाती है, उसको प्रमोट करने के बहुत सारे मौके दिए जाते हैं। अब यहाँ ये बता देना ठीक होगा कि पीटीआई की साख कभी भी सत्ता विरोधी मीडिया संस्थान की नहीं रही है। वो मोटे तौर पर सरकार की सुविधा के हिसाब से ही खबरें दिया करती है। ऐसा बहुत कम हुआ है कि उसकी किसी खबर से किसी सरकार को मुश्किल पेश आई हो। तो मोटे तौर पर ये सरकारी लाइन पर चलने वाली एजेंसी है, इससे किसी सरकार को कोई दिक्कत नहीं होती है। अपवाद को छोड़ दें कभी कभार तो पीटीआई की खबरों ने कभी कोई विवाद खड़ा नहीं किया है। एजेंसी के बारे में वैसे भी माना जाता है कि वो निष्पक्ष उनकी पहचान होती है और एक एजेंडे को लेकर काम नहीं करती। हालांकि कुछ दूसरी एजेंसियां भी हैं जो पूरी तरह से एजेंडे पर ही काम करती हैं। एक नई एजेंसी अभी कुछ समय पहले बनाई गई है जिसका मकसद ही है कि वो संघ परिवार, बीजेपी और इस सरकार के एजेंडे को आगे बढ़ाने का काम करेगी। तो इसमें एक उद्देश्य ये भी हो सकता है कि उस एजेंसी को ज़्यादा बढ़ाया जाए, इस एजेंसी को कमज़ोर कर दिया जाए, तो अपनी एजेंसी एक खड़ी हो जाएगी तो वो सब जगह समाचार देगी हमारे हिसाब से। तो एक उद्देश्य इसका ये भी हो सकता है। अब देखिए कि चीनी राजदूत का इंटरव्यू जो पीटीआई के कॉरेस्पॉन्डेंट ने किया है, वो उसमें कोई ऐसी बात नहीं थी जिसको लेकर इतना हंगामा खड़ा किया जाना चाहिए था कि उसको धमकाने लगे। हालांकि इंटरव्यू से मोदी साहब ने जो कुछ कहा था वो उन झूठों का पर्दाफाश हो गया। उन्होंने, मोदी जी ने जो सर्वदलीय बैठक में कहा था कि ना कोई आया, ना किसी पोस्ट पर कब्जा हुआ वगैरह वगैरह, तो जब जो चीनी राजदूत हैं वीडोंग, उसके इंटरव्यू आया तो उससे उसका खंडन होता था। तो मगर सरकार चाहती तो उसको अनदेखा कर देती। हम सब किसी ने, हमें पता भी नहीं था कि पीटीआई ने ऐसा कोई इंटरव्यू किया है, उसकी बहुत चर्चा भी नहीं हुई, लेकिन सरकार की आंखों में चुभ गया वो इंटरव्यू और उसने इतना बखेड़ा खड़ा कर दिया कि उस इंटरव्यू को अब सब लोग जानने लगे हैं कि ऐसा कुछ हुआ था। अब दिक्कत यह है इस सरकार के साथ कि इसको विरोध या असहमति बर्दाश्त करना आता नहीं, इसकी फितरत में ही नहीं है। किसी भी तरह का कोई विरोध हो बर्दाश्त नहीं करती है, और प्राइम मिनिस्टर से संबंधित अगर कोई खबर हो तब तो वो बिल्कुल नाकाबिले बर्दाश्त हो जाती है। इसीलिए पीटीआई को दबाने की कोशिश शुरू हो गई है और ये prasar bharti को पीटीआई के पीछे लगा दिया गया है। अब ये सरकार का अगर आप रुख देखें तो ये पूरी तरह से इमरजेंसी के दिनों वाला है। जिस तरह से उस समय इंदिरा गांधी की सरकार इमरजेंसी में मीडिया को कंट्रोल करने की कोशिश कर रही थी, तमाम अखबारों को सेंसरशिप के तहत लाया जा रहा था, और उस समय भी उस सरकार ने जो 4 न्यूज़ एजेंसी थी उनको मिलाकर एक कर दिया था, और उसका मकसद ये था कि कैसे खबरों के फ़्लो को वो आसानी से कंट्रोल कर सके। तो ये इमरजेंसी के दौरान हुआ था। अब इमरजेंसी तो की घोषणा तो हुई नहीं है, लेकिन दूसरे तरह से सरकार यही काम कर रही है। एक अघोषित इमरजेंसी में अघोषित सेंसरशिप लागू करने की कोशिश कर रही है कि जिन एजेंसियों में कहीं कोई गुंजाइश है सरकार विरोधी खबरें जाने की या सरकार के एजेंडे से हटकर काम करने की, उनको कमज़ोर कर दो, उनको बंद कर दो और उन एजेंसियों को ज़रा और प्रमुखता दो और मदद करो और फंडिंग दो, ताकि वो सरकार के एजेंडे और एक जो फांसीवादी एजेंडा है संघ परिवार का, उसको आगे बढ़ाने में मददगार साबित हो। तो ये पूरा एक वेल डिजाइंड मूव है prasar bharti का। ऐसा मत समझिए कि केवल prasar bharti ने अपने स्तर पर यह फैसला कर लिया। इसका संबंध आईएनबी मिनिस्ट्री से है, इसका संबंध पीएमओ से है। ये तीनों एक ही लाइन पर काम कर रहे होंगे और तब इस तरह का कदम लिया गया है, उठाया गया है। और लेकिन दुखद बात यह है कि ये पूरी तरह से लोकतंत्र विरोधी है, संविधान विरोधी है और इसका बहुत बुरा असर पड़ेगा हमारे पूरे राजनीतिक सामाजिक व्यवस्था पर, क्योंकि प्रेस का काम है, मीडिया का काम है सरकार की जवाबदेही को सुनिश्चित करना। वो सवाल खड़ी करती है और सवाल खड़े करती है, इसलिए सरकार को जवाब देने के लिए तैयार रहना पड़ता है। अगर आप मीडिया को लगातार कमज़ोर करते जाएंगे, ऑलरेडी कमज़ोर हो गया है, हम ये नहीं कहते हैं कि केवल पीटीआई की वजह से ये कमज़ोरी थम जाएगी अगर पीटीआई को बख्श दिया जाएगा, वो तो लगातार चल ही रहा है। तो हमारी चिंता पूरे मीडिया की है, न केवल पीटीआई की। लेकिन ये कदम और आगे बढ़ते जा रहे हैं। हम ये कहना चाहते हैं, इसको रेखांकित करना चाहते हैं कि हम इस दिशा में लगातार बढ़ते जा रहे हैं जहां पर पूरी तरह से मीडिया की स्वतंत्रता खत्म हो जाएगी। और मीडिया की स्वतंत्रता का खत्म होने का मतलब है हमारी आपकी अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर भी पूरी तरह से अंकुश लग जाना। उम्मीद है दोस्तों कि आज की जो चर्चा है, जिस पर मैंने कोशिश की है कि prasar bharti ने जो ये मूव लिया है या सरकार ने जो मूव लिया है पीटीआई को दबाने का, धमकाने का, उसके पीछे का जो एजेंडा है, फांसीवादी एजेंडा है और सरकार का अपना एजेंडा है, उसको चलाने की कोशिश है। ये बात मैं कन्वे कर पा रहा हूँ, आप समझ पा रहे होंगे। और अगर इसमें मैं कामयाब हुआ हूँ तो कृपया इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और satyahindi.com को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। अब मुझे इजाज़त दीजिए, कल फिर आपके साथ एक और विषय को लेकर मैं हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।
satya hindi के और वीडियोस को देखने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।